अलो प्रेंड वेल्कम तो माई यूटूब चैनल फीजिकल एडिकेशन स्टूडियो अज के वीडियो में हम बात करेंगे 95% कॉंफिदेंस इंटरवल के बारे में यह स्टाइस्टिक्स का बड़ा इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है जब भी आप कोई स्टाइस्टिक्स के या आउपूट्स देखते हो वापर आपको 95% कॉंफिदेंस इंटरवल आपको मेंता है तो यह क्या इंडिकेट करता है उसका क्या कंसेप्ट होता है यह समझने के लिए हम एक सोटे से एक्जांपल की हैल्प लेते हैं हम यह एक मारी पॉपुलेशन है तो इस पॉपुलेशन क की हम हाइट को मेंजर करना चांब है तो उसकी हाइट मेंजर करने के लिए हमने पूरी पॉपुलेशन की हाइट तो मेंजर कर नहीं सकतें प्वूपुलेशन से हमने एक स्मॉल सेंपल तो ख्योटा किया है हमने एक चोटा सा सेमपल लिया एंदर से और तुमारा सेमपल है वो है 40 सब्जेक्स का हमने उसके अंदर से सैंपल लिया है और जब हमने उनकी हाइट मेजर की तो जो मीन आया हाइट का वह था 175 सेंटीमीटर कि वो स्टेंडर डेविये शंथा 20 सेंटीमीटर आप हम यह पता करना चाहते हैं कि जो यह 175 cm जो मीन आया है क्या है तो पूरी यह कोरी में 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 कि лиз ti उंक पूरी हो नहीं सकता कि both करले सिंविश्री में वह दूज्रों को तो मुंझ जेट किया नहीं हांते तो उसके अंदर से only 40 subjects को consider कि हमारी population है 100 subjects की उसमें से हमने सिर्फ 40 subjects का लिया है यह तो possible नहीं है कि पूरी population का mean 275 cm हो उसके लिए हम एक confidence क्रियेट कर लेते हैं कि अगर यह 175 ना हो और एक lower bound और एक upper bound क्रियेट कर लेते हैं कि हम 95% एक confidence level क्रियेट कर लेते हैं कि यह अगर इसके बीच में कहीं लाई कर रहा होगा तो हम यह मान लेंगे कि तो हमारा सेंपल है वो एक्सुली में रिप्रेजेंट कर रहा है हमारी कोपूलेशन को और तो सेंपल के वो सेंपल के अंदर ज्यादा हिट्रोजिनीटी नहीं है तो जो यह लोवर बाउंड और तो यह अपर बाउंड है जो हमने एक रेंज डिसाइड की है 95% के लिए इस 95% का मतलब यह है अगर हम किसी एक्सपेरिमेंट को 100 टाइम कंड़क्ट करें तो 95 टाइम तक जो हमारा ट्रू मीन है रूमीन हमारा पॉपूलेशन का मीन कि रूमीन होते हैं हमारे पॉपूलेशन को मीन को और इसको हम म्यू से भी डिनोट करते हैं यह 95% सांसीज है कि यह लाइक करेगा लोवर और अपर पाउंड जो भी हमारा जो अभी हम नेक्ट कैलकुलेट करेंगे उसके बीच में और 5% सांसीज हैं कि हमारा जो प्रूमीन ह वो इसमें लाइक नहीं करेगा अगर 95% तक वो इसके बीच में लाइक कर रहा है तो हम यह माल लेते हैं कि हमारा सेंपल की जो रिजल्ट्स आए हैं वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमारी पॉपूलेशन को तो चलिए वो लोवर और अपर बाउंड है वो निकालने के लिए हमें एक फॉर्मूला का यूज करते हैं कि 95% confidence interval को calculate करने के लिए जो फॉर्मूला है हमारा वो है एक्स बार पलस माइनस जैट इंटू इस टेंडर डेवियेशन टिवाइड वाई व्यर रूट ऑफ टोटल एंड अब जो हमने फॉर्मूला किया है उसके इंदर देखिए जो हमारा सेंपल था उसेंपल में मॉस्ट ली हमारी जो वैल्यू जब है हमारे पास हमारे पास टोटल एंड भी है मीन भी है और वैल्यू नहीं है लोटकी में देखने के लिए आपको जो जैड की टेबल होती है वहां से 95 परसेंट की वैल्यू आपको देखनी होगी या फिर मैं आपको ईजली एक ग्राफ के दुवारा नोर्मल डिस्रीडुशन करण को लोग करके तर्ब जाने की कोशिश करता हूं दोनी काई उसके बीच में तो मीन लाई करता है जिए ओक डर को हमारा मीन यहाप पर दीव में लाई करता है और आप हुआओ साफर सीग्मा प्लस माइनस फिर सेकंड ड्क सिग्मा पलस माइनस और फिर फार्ड सिग्मा पलस माइनस एक राइट साइड में आपकी पलस की वैल्यूज होती हैं और लेट साइड में माइनस की वैल्यूज होती हैं तो जब आप यह बैल सेफ और आपने देखी होगी तो जो सेकंड सिग्मा होता है हमारा सेकंड सीगमा के अंदर आपकी 95 परसेंट जो डेटा है वो पलस माइनस सेकंड सीगमा तक लाई करना है आपकी नॉर्मल इस्ट्रिडूशन तो जो ये पलस माइनस सेकंड सीगमा है इसकी ओरिजिनल वैल्यू ओती है है 1.96 इसको एप्रोक्सिमेटली हम तू लिखते हैं तो आपकी जो जैड की वैल्यू है वह है 1.96 हम यहाँ पर लिखते हैं जैड की वैल्यू भी 1.96 तो आप सलिए सिंप्ली हमों लोवर बाउंद और अपर बाउंद जो रेंज है वह निकालने के लिए इस पॉर्मूले का यूज करते हैं अब देखिए हमारा जो मीन है सब्सक्राइब हो है 171 75 सेंटीमीटर पलस माइनस हमने इससे आगे का एक्वेशन सौल्ड करनी है जैड है 1.96 इंटू जैड डैवेशन है 20 सेंटीमीटर और टोटल एन है आपका 40 जब आप इस एक्वेशन को सौल्ड करोगे तो यह आएगा आपकी वैलु मैं डार्क्री वैलु लिखेठा हूं क्योंकि मैंने पहले से केलक्पीलेट करके रखा है . लिखेठा हूं मैं इसकी वैलु आएगी आपकी 6.2 0 देखिए यह जो 6.2 0 जो वैल्यों आई है he i stop जैसे margin of error भी बोलते हैं Marision of Error यही वो margin है, जो हमारी lower bound और upper bound को create करने में help करेगा अब देखिए जो इस 6.20 है, margin of error है इसे आप जो mean है उस mean में एक बार तो add कर दो तो आपको मिलेगा आपका upper bound ऐसे आप इसको उसके से सब्स्ट्रेक्ट करोगे तो वू फिर मिलेगा आपको आपका लॉवर पांट तो जब आप इसको इसके इंदर ऐड गरोगे जब एड करने के पाद वैल्यू इड आई इड आपकी 181.20 जीरो और सब्स्ट्रेक्ट करने के बाद वैल्यू आएगी आपकी 168.80 यह है आपके लोवर पाउंड और यह अपर बाउंड अगर आप ड्रू मीं पोपुलेशन मीं अगर इनके बीज में लाई करता है कि आपका जो सेंपल है वो रिप्रेजेंट कर रहा है आपकी पोपुलेशन को या फिर हम दिट्रेट लेंग्वेज में कहें कि अगर हम किसी एक्सपेरिमेंट को कंडेक्ट करें तो यह पोसिबिलिटी है कि जो ट्रू मीन होगा वो लाई करेगा इन लौवर बाउंड और नहीं करेगा तो हम 95% कॉंफिडेंस इसलिए लेकर चलते हैं अगर हम 95% कॉंफिडेंस के बीच में यह वैल्यू नहीं आती तब जाकर जो हमारी हाइपोथेजिस वगयरा जो है वो रिजेक्ट हो जाती है यह हमारा एक्सेप्टेंस रिजन है 95% 95% टाइम्स यह होगा कि जो सीखा 95% कॉंफिडेंस इंटर्वल जो हमें लोवर और अपर बाउंट की जो रेंज है वो निकालने में हेल्प करता है आज के वीडियो में इतना ही थेंक्यू थेंक्यू थेंस पॉर बोल्चाइब